हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सब का मेरी किचन मी तो आज हम बनाने जा रहे हैं मॉर्निंग ब्रिकफास्ट मी वेजटेबल उपमा जो कि सभी की पसंद है और बहुत ही ज्यादा स्वाद के साथ साथ हेल्दी भी है क्योंकि सबजियां बहुत सारी डाली हैं तो आप मेरे साथ वीडियो में पूरा एंट तक बने रहना तो चलिए मेरे साथ तो इधर ले लिए मैंने एक कप सूजी और जे मैंने सबजियां ले लिए प्याज गाजर और जे स्वीट कॉन और इधर ले लिए बीन्स कॉलिफलावर और जे फ्रोजन मटर ले लिए मैंने और ब्लैक स तरसों एक चमच, नमक, देसी घी और जी सब्जियां जो है मैंने बहुत ही बारिक बरिक काटी हुई है गाजर और जी कॉलिफ्लावर और बीन्स जो हैं बहुत चुट-चुटी पीसिस में काटे हैं तो इदर जो सूजी है वो नॉर्मल सूजी है तो इदर पानी ले लेंगे और बेटेबल आयल यह मैंने तो इदर ले लेता है मैने फारा दनिया बज्की है मुफ्ली और जो शाबत डल आती है और जो चनना दाल मैंने एक एक चमच अज़ने पानी में बिगा दी और हरी मिर्च और करी पत दी तो सबसे पहले हम सूझी को ड्राइर रोस्ट करेंगे कई लोग सुझी को पहले से रोस्ट करके रख लेते लेकिन मेरे को फरेश आपकी सूझी जो है स्वैर रोस्ट की हुए ज्यादा अच्छी लगती तो इसलिए आप भी सूजी को फ्रेश रोस्ट करें क्योंकि अगर आपने सूजी स्टोर करके रखनी है तो आप रोस्ट करके रख सकते हैं लेकिन फिर भी मिरेको जो रोस्टी होती है वह ऐसे ही रखती हूं मैं फ्रीज में तो उसके बाद जब चाहिए हो तब ही मैं करना है तो यह हमारी हो चुकी है सूजी तो इसको हम किसी प्लेट में शिफ्ट करके और इसको हम इसी जो चड़ाई है इसको साफ करके टीशू से इसी में हम उपम प्राना शुरू करेंगे तो सबसे पहले डालेंगे इसमें वेजिटेबल ओयल और जैसे हमारा डालेना है तो इसको हलका सा brown होने तक इसको fry करना है तो जी देख contamina public काजू भी डाल सकते हैं लेकिन इसमें मूपली डाली हुई ज्यादा tasty लगती है तो आप अपनी choice पे हैं अगर काजू डालना चाहें तो वो भी आप ऐसे फ्राई करके उन्हें निकाल दीजिए तो उसको उपमा बनने के बाद इसके उपर हम डालते हैं तो मैं इसमें अभी डाल रहे हैं मूफली तो इसी ओयल में हम आप डालेंगे जो हमने डाल को सोक करके रखा हुआ था वो डालेंगे उडद जो साबुत आती है वो वाली और चना डाल इन दोनों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो कई लोग इसमें हींग डाल देते हैं अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं नहीं तो ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो दोनों जो है हमने एक-एक चमस डाल को 5-10 मिनट के लिए हमने इसको सोक करके रखा हुआ था तो इसको कर लेंगे हम अच्छे से फ्राई और अब इसमें डालेंगे हम बलेक सरसों और उसको भी हम पूरा क्रेकल होने देंगे यह देखिए तो और इसको छी सिफ्राई करके अब इसमें डाल देंगे जी हरी मिर्च जो कि मैंने इसको बीच में से स्प्लिट कर दिया था और साथी में डाल देंगे करी पत्ता करी पता को मैंने सुछआ के रखा हुआ या क्योंकि कई ऐदर फ्रेश जो करीपते हमें नहीं मिल पाता है तो इसलिए सुखा के रख लेते हैं तो अब डालेंगे इसमें आनियन जो छोटी-छोटी पीसिस में काटे हुए हैं तो साथ ही डाल देंगे इसमें कैरेट्स क्योंकि जो कैरेट है उसको थोड़ा होने में टाइम लगता है तो प्याज थोड़ा सा हलका सा ट्रांस्फुलसेंट होता है तो इसी के साथ ही हम जे कैरेट्स और कॉलिफ्लावर हम मिला देंगे तो इसको भी अच्छे से हमने कर लेना है फ्राई तो सबजें को आप अगर आपको जल्दी है तो सबजें को पहले से किसी गरम पानी में थोड़ा सा बॉयल कर लो तो फिर आपका काम और ज़्यादा ही हो जाता है तो मैंने बॉइल नहीं किया है मैंने इसे रौ रखा है तो अगर आपके पास टाइम कम है तो सबजे को अलग से बॉइल करके तो फटा फटा आप इसको प्याज के साथ ही फ्राई कर सकते हैं तो यह इदर डाल दिये बीन्स तो गाजर और बीन्स और शिमला जो है पत्फूल को भी इसको हम पहले डालेंगे और यह हमारी जो दूसरी फ्रोजन सबजिया है वो हम बाद में डालेंगे तो इसमें नमक हम स्वादन साथ डालेंगे मैंने डेड़ चमस डाला है तो इसको अच्छे से फ्राई करके और इसके उपर हम इसको कवर कर देंगे कवर करके दो-तिन मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे और जो हमारे कॉर्ण है और फ्रोजन मतर है वो हम बाद में डालेंगे तो यह जब तक सॉफ्ट होते हैं निदें न एक्षे से फ्राई हो गए है या अप डाल देंगे इसमें फ्रोजन मटर और साथ धी में डाल देंगे हम यह कॉर्न भी डाल देंगे तो इसमेंसे आप जातो कोः सब्जी इसमें एड करने सब्जाञा ड attend तो इसमें आप डाल देंगे हम जे रोस्ट की हुई सूजी क्योंकि सब्जियों के साथ ये भी तो हलकी सी और पक जाएगी और इसमें भी जो हमने थोड़ा सा देशी घी भी इसमें एड़ करेंगे तो इससे सूजी जो है दबारा एक बार फिर से फ्राई हो जाती है तो इसको अच्छी से हमने सब्जियों के साथ ही रोस्ट कर लेना है तो इसमें अब डाल देंगे हम दो चमच घी दो चमच घी डालने से क्या होगा कि इसका टेश जो है इतना ज़्यादा अच्छा आजाता है और बनने के बाद इसके एक शाइनिंग भी आ जाती है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है तो आप ये उपमा मेरा जो है मेरी वीदी से आप ट्राई जरूर करना क्योंकि बहुत ही ज़्यादा है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है कोई भी महमान आए तो आप यसे रोस्ट करके रख सकते हैं जब आए तो आप इसमें पानी एड़ करके और आप उसको रेडी कर सकते हैं तो सूजी जैसे हमने एक कप लिए थी तो उसी हिसाब से हम वने तीन कप हमने पानी डाल देना है तो आप अच्छे से बॉयल करना है जब हमारे सूजी पूरी अच्छी से गाड़ी हो जाएगी तब तक हमने करना है तो इसको हम हलका मीडियम फ्लेम पे इसको हम ढख देंगे क्योंकि जब जब वाइल होती है तो इसके छिटके थोड़ से निकलते हैं तो इसलिए इसको हम डख देंगे तो बच्चों को भी शायद बहुत पसंद आई यह उपमा क्योंकि वेज़िटेबल वैसे तो बच्चे खाते नहीं हैं तो इसी बहाने कुछ खा लेंगे बच्चे सबजी हैं तो यह देखिए गाड़ा होना शुरू हो गया है तो इसको पुरा हिला है कि अच्छे से हमने थिक करना है जबकि यह कडाही हमारा छोड़ने लग जाएं तब तक और इसको हमने यह देखिए बन के हमारा पुरा तेयार हो गया है और बनने के बाद भी इसको हमने पांच मिनट बाद हमने सबब करना है क्योंकि धखिए देने के बाद भी यह स्टीम से भी अच्छे से हो जाता है तो यह फ्राई की हुई मूफली हम उपर डाल देंगे और अगर काजू फ्राई किये होंगे तो काजू डाल जी आप दोनों ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं तो यह देखिए उपमा हमारा हो गया है बनके तैयार और अब इसमें हमने कड़ाई छोड़ने लग गया है पुरा तो अभी इसमें हम मिला देंगे हरा धनिया हरे धनिया के साथ जो है टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है तो अब मैंने गैस बंद करती है और पांच मिनट बाद इसको खोला है तो यह देखिए पुरा थिक हो गया हमारा जी उपमा तो सब करने के लिए रेडी है तो यह देखिए हरा धनिया जो बार एक परी काटा हुआ था वो मैंने अब डाल दिया है तो इसको अब हम सब करने की तियारी करते हैं तो एक कटोरी लेंगे और कटोरी में यह पुरा अच्छे से फिल कर देंगे और एक चम्मच के साथ पुरा प्रेस करके अच्छे से हम इसको यह करेंगे तो जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि जो भी चीज हो आपकी सब की हुई तो सब आप बहुत अच्छे से कीजिए तो इसको आप इमली की चटनी जाफी हरीदनी की चटनी चटमेटर सॉस किसी के साथ भी सब कर सकते हैं दहीं भी दे सकते हैं इसके साथ यह देखिए बहुती परफेक्ट उपमा बना है तो आप मेरी यह रेस्पी जो है आप ट्राई जरूर करना और अपने कमेंट सेक्षन में शेयर करना कि आपने बनाया है तो कैसा बनाया है उमीदा आपको वीडियो मेरी पसंद आई होगी तो अगर पसंद आई है तो प्लीज अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जादा से जादा शेयर करना तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई हेल्दी रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार एंड स्टे ब्लेश्ट थेंक यू कर दो